हेलो, यदि आप बोर्ड एग्जाम में टॉप करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। यहां आपको प्रतिदिन फ्री लाइव क्लासेस कराया जाता है। साथ ही
प्रत्येक रविवार व बृहस्पतिवार को टेस्ट लिया जाता है।
परीक्षा के दो महीने पहले से अनसॉल्व बोर्ड पेपर हल कराया जाएगा। आप समय से तैयार रहें।
हेलो welcome student. तो चलिए आज के इस वीडियो में हम आपको कक्षा बारह, ठीक है, जो कि एन सी ई आर टी पैटर्न पे बताया जा रहा है, तो इसका द्वितीय प्रश्न पत्र चल रहा है, ठीक है, अध्याय चार यानी मानव नेत्र, ठीक है, इसका भाग नंबर पांच है। तो आज की इस वीडियो में हम मानव नेत्र का पूरा जो टॉपिक है खत्म करने वाले हैं, ठीक है। थोड़ा सा टॉपिक बाकी रह गया था, जो चार पार्ट में हमने आधा बता दिया था, तो कुछ बाकी रह गया है, तो इस पार्ट में हम उसको पूरा कंप्लीट कर देंगे और कल से एक नया चैप्टर स्टार्ट होगा, ठीक है। चलिए तो हम ज्यादा बात नहीं करते हैं, अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए देखिए आज का चौथा पॉइंट क्या है। इसके पहले हमने चार प्रकार की दृष्टि दोष को बता दिया था, ठीक है। आज चौथा पॉइंट क्या है, अबिंदुकता। अबिंदु अबिंदुकता क्या होता है इसको समझिए। इसको कहते हैं एस्टिग्मेशन, ठीक है, एस्टिग्मेटिज्म, ठीक है। तो देखिए इसमें होता क्या है, ध्यान से देखिएगा। वह दृष्टि दोष जिसमें एक ही दूरी पर रखी क्षैतिज व ऊर्ध्वाधर वस्तुएं रेटिना पर एक साथ फोकसित नहीं होती हैं, ठीक है, उसे क्या कहते हैं, अबिंदुकता कहलाता है। कहने का मतलब कि यह इस प्रकार का दृष्टि दोष है। इसमें क्या होता है कि दूर रखी कोई वस्तु, क्षैतिज वस्तु, ठीक है, वह ऊर्ध्वाधर वस्तुएं रेटिना पर एक साथ फोकसित नहीं होती हैं, अबिंदुकता कहलाती हैं। इस दोष से पीड़ित व्यक्ति की वस, पीड़ित व्यक्ति की वस्तु के ऊर्ध्वाधर तथा क्षैतिज भागों को एक साथ स्पष्ट दिखाई नहीं देता है, ठीक है। यह दोष निकट दृष्टि दोष व दूर दृष्टि दोष दोनों के साथ होता है। तो इसमें कहने का मतलब यह है कि यह एक प्रकार का क्या होता है, दोष होता है, ठीक है, जिसमें क्या होता है, एक ही दूरी पर रखी क्षैतिज व ऊर्ध्वाधर ऊर्ध्वाधर वस्तुएं रेटिना पर एक साथ फोकसित नहीं होती हैं, अबिंदुकता कहलाती हैं, ठीक है। इस दोष से पीड़ित व्यक्ति की वस्तु एक ऊर्ध्वाधर तथा क्षैतिज भागों, ठीक है, पीड़ित व्यक्ति की वस्तुओं को ऊर्ध्वाधर तथा क्षैतिज भागों को एक साथ स्पष्ट दिखाई नहीं देता है, मतलब साफ साफ दिखाई नहीं दे सकता, ठीक है। तो यह दोनों प्रकार के दोषों में पाया जाता है, जैसे निकट दृष्टि दोष और दूर दृष्टि दोष, ठीक है। चलिए तो अब चलते हैं, देखते हैं अबिंदुकता का कारण क्या होता है, इसको समझते हैं। तो इसमें बताया जा रहा है कि अबिंदुकता दोष का कारण, ठीक है, इस दोष का कारण यह है कि कार्निया की सतह पूरी तरह, पूर्णतः मतलब पूरी तरह गोलाकार नहीं हो नहीं रहती है, बल्कि उसके तलों की वक्रता त्रिज्या, ठीक है, वक्रता त्रिज्या भिन्न भिन्न दिशाओं में भिन्न भिन्न होता है। कहने का मतलब कि इस प्रकार जो दोष होता है इसका कारण यह है कि इसमें क्या होता है, यह कारण होता है कि कार्निया की सतह पूरी तरह गोलाकार नहीं रहता है, बल्कि उसके तलों की वक्रता त्रिज्या भिन्न भिन्न दिशाओं में भिन्न भिन्न रहता है, इसीलिए यह दोष उत्पन्न होता है। ठीक है, चलिए तो अब चलते हैं अबिंदुकता का निवारण क्या होता है इसको समझ लेते हैं। तो इसमें बताया जा रहा है कि दोष, इस दृष्टि दोष से निवारण, ठीक है, जो यह दृष्टि दोष है इसका निवारण करने के लिए बेलनाकार लेंसों का प्रयोग किया जाता है। किसका? बेलनाकार लेंसों का प्रयोग किया जाता है। इन लेंसों को टारिक लेंस कहते हैं। क्या कहते हैं? टारिक लेंस भी कहा जाता है। ठीक है, तो यह हो गया आपका अबिंदुकता के निवारण। ठीक है, आइए तो एक लास्ट वाला आपका बाकी रह गया है जो पांचवा नंबर का दोष है, वो कौन सा दोष है, कैसा दोष है, आइए उसको समझ लेते हैं। ठीक है, तो ये वर्णांधता है पांचवा पॉइंट, इसको समझ लीजिए। इसको कहते हैं कलर ब्लाइंडनेस। ठीक है, कलर ब्लाइंडनेस। आइए देखिए, इस प्रकार के दोष में, ठीक है, जो इस प्रकार का दोष है, कौन सा? वर्णांधता। इस प्रकार के दोष में मनुष्य के नेत्र कुछ निश्चित रंगों के प्रति ही सुग्राही होते हैं। ठीक है, क्या होते हैं? कुछ निश्चित रंगों के प्रति ही सुग्राही होते हैं। इस दोष से पीड़ित व्यक्ति ठीक प्रकार से देख सकता तो है, क्या है? इस प्रकार से, इस प्रकार जो पीड़ित व्यक्ति है वह ठीक प्रकार से देख तो सकता है, लेकिन कुछ निश्चित रंगों में अंतर नहीं कर पाते। कुछ निश्चित रंगों का मतलब कि वो रंगों का जो रंग होता है उसको निश्चित नहीं कर सकते, मतलब उसको ये उसको रंग में उसके क्या हो, हो सकता है, वह रंग नहीं बता सकता है। ठीक है, इस प्रकार के इस प्रकार से पीड़ित व्यक्ति को क्या कहते हैं? वर्णांधता का दोष हुआ है। ठीक है, यह दोष मनुष्य की आंख में जन्मजात होता है। ठीक है, ये क्या होता है? मनुष्य की आंखों में जन्मजात होता है तथा इसका कोई उपचार नहीं है, मतलब इसका कोई उपयोग, इसका कोई क्या है, उपचार नहीं है, ये हो सकता है। ठीक है, आइए देखते हैं वर्णांधता का कारण क्या होता है, कैसे होता है, किस कारण से होता है, इसको समझिए। ठीक है, तो इसमें बताया जा रहा है कि मनुष्य की आंखों में, ठीक, मनुष्य की आंखों में शंक्वाकार कैसा होता है? शंक्वाकार मतलब शंकु के आकार का। ठीक है, कोशिकाओं की कमी के कारण यह दोष उत्पन्न यह दोष होता है।
इस दोष से पीड़ित व्यक्ति ठीक प्रकार से देख तो सकते हैं लेकिन कुछ निश्चित रंगों का अंतर नहीं कर पाते हैं। ठीक है, अगर उनके सामने कोई कलर रख दिया जाए, दो तीन कलर, तो उस कलर को अच्छे से एक क्या करेंगे, नहीं पहचान सकते। ठीक है, तो इस प्रकार से पीड़ित व्यक्ति को कहते हैं क्या कि वर्णांधता का दोष हुआ है। ठीक है, समझ में आ रहा है। चलिए तो एक क्वेश्चन बताते हैं इस पे, ठीक है, उसको समझ लीजिए और ये चैप्टर पूरा खत्म हो गया आज। तो देखिए पहला क्वेश्चन क्या है उसको समझिए ध्यान से। पहले क्वेश्चन बताया जा रहा है माइनस टू डायोप्टर क्षमता वाले लेंस का उपयोग करने वाले व्यक्ति का दूर बिंदु कितनी दूरी पर होगा। ठीक है, तो क्षमता दिया हुआ है आपको और क्या पूछ रहा है, व्यक्ति का दूर बिंदु कितनी दूरी पर स्थित होगा, तो ये पूछ रहा है, तो कैसे बताएंगे आप। तो पहले लेंस का क्षमता दिया हुआ है, कितना दिया है इसको लिख लेते हैं, लेंस, ठीक है, लेंस की क्षमता, लेंस की क्षमता यानी P बराबर कितना दिया है आपका, माइनस टू डायोप्टर। इतना क्लियर है, इतना आपके क्वेश्चन में दिया हुआ है। ठीक है, अब देखिए सूत्र क्या होता है, सूत्र होता है आपका P बराबर, ठीक है, P बराबर हंड्रेड अपॉन क्या होता है F, वो भी कितने में, सेमी में, ठीक है, सेमी में होता है। अब चलिए देखिए अब क्या हो जाएगा, इतना फार्मूला होता है आपको पता है। चलिए अब देखिए एक चीज आपको पता है, यहां से अगर एफ की वैल्यू निकालनी हो तो क्या हो जाएगा, एफ का वैल्यू निकालना होगा तो इसका पक्षांतर करेंगे तो क्या हो जाएगा, आएगा आपका, हो जाएगा एफ is equal to सौ बटे के पी, आएगा कि नहीं। इसका पक्षांतर करेंगे तो ये आ जाएगा फार्मूला आपका निकल के। अब इसको क्या करेंगे हम, फोकस दूरी यहां से निकाल लेंगे। ठीक है, चलिए तो कैसे निकालेंगे ध्यान से देखिए फार्मूले से। तो हो जाएगा एफ is equal to सौ ऊपर रहेगा, ठीक है, सौ बटा के अपॉन क्या है पी, पी आपका मान दिया है माइनस टू, तो हो जाएगा माइनस टू सेमी। ठीक है, अब इसको काट के हल करेंगे तो क्या आ जाएगा, दो के दो, दो पचासम सौ, तो एफ की वैल्यू कितनी आ गई, एफ की वैल्यू आ गई पचास। ठीक है, एफ की वैल्यू पचास में आ गई और यहाँ पे क्या था, माइनस था, तो माइनस पचास सेमी। अब देखिए अब आपका एफ का वैल्यू निकल के आ गया है। अब क्या होगा, एकदम ध्यान से देखिएगा। अब इसमें बोला जा रहा है कि क्या है, व्यक्ति का दूर बिंदु कितनी दूर पर रखी पर रखा होगा। ठीक है, तो इसका हम निकालेंगे क्या, हमको मान लेते हैं जो वस्तु की दूरी है वो कहाँ रखी होगी, अनंत पे रखा होगा, ठीक है, भी यू बराबर अनंत हो गया, इनफाइनाइट, और प्रतिबिंब कहाँ बनेगा ये हमको बताना है, यही ना पूछा है, बिंदु कितनी दूर पर होगा तो कितनी दूर पर बनेगा, यही बात पूछी जा रही है, प्रतिबिंब बताना है इसमें। तो क्या हो जाएगा, ध्यान से देखिएगा, ठीक है। अब देखिए हमको f की वैल्यू पता है, f की वैल्यू अभी हम यहाँ पे निकाले हैं, क्या है, माइनस पचास, ठीक है। चलिए अब इसका मान निकालते हैं तो देखिए क्या हो जाएगा, हो जाएगा फार्मूला क्या होता है, फार्मूला होता है आपका one upon F, one upon F is equal to, ठीक है, one upon V minus one upon U, ये होता है आपका फार्मूला, ठीक है। चलिए अब ये फार्मूला होता है तो अब इसको हम इस पे सारा वैल्यू पुट करेंगे। चलिए देखिए क्या हो जाएगा, वन अपॉन एफ का मान है माइनस पचास, तो हो जाएगा माइनस पचास, ये मिलेगा is equal to one upon V, ठीक है, v का मान हमको निकालना है तो v को v लिखेंगे। अब क्या हो जाएगा, minus one upon U, U का मान अनंत है, कितना है, अनंत। तो जब यहाँ से वन अपान भी की वैल्यू निकालेंगे तो हो जाएगा one upon V is equal to, ठीक है, ये इधर आके हो जाएगा प्लस वन अपान इनफाइनाइट हो जाएगा, ठीक है, और माइनस है तो माइनस एक बटे के पचास, ठीक, इतना समझ में आया। अब देखिए अब क्या हो जाएगा, जब इतना हल करेंगे तो हमारा आ जाएगा क्या, ये हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा आपका पूरा जीरो हो जाएगा, one upon infinite equal to zero हो जाएगा। तो आपका आएगा क्या लास्ट में, one upon V is equal to, ये तो जीरो हो जाएगा पूरा पूरा, और ये माइनस वन अपान फिफ्टी हो जाएगा। अब देखिए यहाँ से v का वैल्यू निकालेंगे तो क्या आएगा, अगर यहाँ से v का वैल्यू हम निकालते हैं तो हमारा आएगा माइनस पचास सेमी। तो यहाँ से आपका आ गया v का मान कितना आ गया, माइनस पचास सेमी, ठीक है। तो हम क्या कहेंगे, अतः व्यक्ति का दूर बिंदु पचास सेमी दूरी पर स्थित होगा, ठीक है। तो ये सवाल लग गया अच्छे से, आपको समझ में आ गया, हमें उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए तो ये चैप्टर अब क्लोज हो चुका है, अब इसमें कुछ बताना नहीं है ज्यादा। अब हम एक नए चैप्टर का स्टार्ट करेंगे तो आपको हम एक क्वेश्चन देते हैं, देखते हैं कितने बच्चे इसको लगाकर दिखा सकते हैं, ठीक है। चलिए तो देखिए क्वेश्चन क्या है आपके लिए, ध्यान से देखिएगा। तो देखिए जो क्वेश्चन है आपके लिए कौन सा है, क्वेश्चन ध्यान देखिएगा। तो ये दूसरा क्वेश्चन आपके लिए है, एक व्यक्ति पचास सेमी और दो मीटर के बीच की वस्तुओं को स्पष्ट देख सकता है, ठीक है। तो कितना देख सकता है, पचास और दो मीटर, पचास सेमी और दो मीटर के बीच की वस्तुओं को वो साफ साफ देख सकता है, ठीक। निकट निकट दृष्टि दोष दूर करके, ठीक है, दूर करने, सॉरी करके नहीं करने होता है, ठीक है, करने के लिए जब वह चश्मा लगाता है तो उसके निकट बिंदु की दूरी क्या हो जाएगी? ध्यान से बताइएगा, एकदम अच्छे समझिएगा। सवाल थोड़ा सिंपल भी है और कठिन भी है, जिसको समझ में आएगा उसके लिए सिंपल है, जिसको नहीं समझ में आएगा उसके लिए कठिन हो सकता है। ठीक है, तो इसको अच्छे से लगाइएगा। तो एक बच्चे ने कमेंट किया था कि सर कम से कम आंसर बता दिया करिए कितना आता है। ठीक है, चलिए तो इस बार हम इसमें u का वैल्यू निकालना है, इसका मान कितना आएगा ये हम आपको बता देते हैं। जो निकाल लेंगे वो अपना आंसर यहाँ से मिला सकते हैं। ठीक है, चलिए तो देखिए यहाँ से इसका वैल्यू क्या आएगा, इसका वैल्यू आएगा छह छह दशमलव सात सेमी, इतना आंसर इसका आएगा। ठीक है, चलिए तो आप लोग इसको लगाइएगा और अच्छे से लगा के समझ लीजिएगा। ठीक है, चलिए तो देखने के लिए वीडियो धन्यवाद। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा। आज से ये चैप्टर समाप्त हो गया। ठीक, thanks for watching.